बॉलिवूर्ट के दबंग यानि कि सलमान खान आज 27 दिसंबर को 54 साल के हो गए हैं यूं तो सलमान खान हर साल अपना जनमदीन पनवेर इस्तित अपने आलिशान फॉम हाउस पर मनाते हैं वो अपना जनमदीन परिवार और दोस्तों के साथ सेलिब्रेट करते हैं इस पार्टी के खुब चर्चा भी रहती है लेकिन सलमान से जुड़े सुत्रों की माने तो इस बार उन्होंने अपनी बर्थडे पार्टी और बाकी सभी प्लांस भी कैंसिर कर दिये हैं ये सब सलमान ने अपनी बहन अर्पिता खान की वज़ा से किया है सलमान खान अपना 54 बर्थ एनवर्सरी बहन अर्पिता के साथ खास अंदाज में बनाने वाले हैं दरसल अर्पिता एक बार फिर से प्रेगनेंट हैं डॉक्टर ने अर्पिता को 27 दिसंबर की ही डिलिवरी की डेट दी है यानि कि सलमान के बात्थदे के दिन ही उनका दूसरा बच्चा भी इस दुनिया में आने वाला है सुत्रों की माने तो उसी के चलते सलमान ने अपने जन्मदीन पर बहन अर्पिता के साथ रहने का फैसला किया है खबरे ऐसी भी है कि अर्पिता और उनके पती आयूश शर्मा ने डॉक्टर से खास सलमान खान के जन्मदीन के दिन 27 दिसंबर की सी सेक्षन के जरिये डिलिवरी डेट ली है सलमान के करीबी सुत्रों के मुदाविक इस साल उनके जन्मदीन की पार्टी छोटे भाई अरबाज के घर रखी गई है जिसमें दबंग के परिवार और अर्पिता के साथ साथ उनके करीबी शामिल होंगे सुत्रों की माने तो अर्पिता भाई शल्मान को उनके जर्मदिन पर सी सेक्षन डिलिवरी के जरिये उन्हें नन्य मेहमान का तौफा देना चाहती है वाकर ये सल्मान खान के लिए बहुती स्पेसल जिफ्ट होगा ये तो जग जाहिर है कि सल्मान खान अपने भांजे आहिल से कितना प्यार करते हैं